जीवन को अपनी कैसे बदला जाए? कौन से स्टेक्स अपनाए जिससे कि आपकी लाइफ में चेंज आने लगे? मैं शालिनी वर्मा आज आपको बताऊंगी. मेरे पास सुबह से लेकि शाम तक हजारों की संख्या में कॉल आते हैं इस उम्मीद के साथ कि उनकी प्रॉब्लम क को मैं सौल कर दूंगे और उनका जीवन चेंज हो जाएगा. कितनी बड़ी गलत फैमी में आप लोग हैं कि कोई दूसरा आपको चेंज कर सकता है. जब भी हम परेशानी में घिरे होते हैं तो हम यह सोसते हैं कि कोई दूसरा हमको उपाय बता देगा, रेमेडी बता देगा जिससे हमारा जीवन चेंज हो जाएगा. लेकिन एक्चुली मैं रेमेडी तो मैं हजारों की संख्या में बता ही रही हूं फिर आपका जीवन चेंज क्यों नहीं हुआ, ये एक बहुत आम और बहुत खास मुद्दा भी है कि आखिर इतनी सारी रेमेडी जानते हो आप फिर हैं. कैसे बदलेंगे? पहला स्टेप, डिसाइड कर लीजिए कि आपको जीवन चेंज करना है. हम बातें बहुत करते हैं, मेरी हेल्थ खराब रहती है, मेरे जॉब में प्रॉब्लम है, मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास ये प्रॉब्लम्स है, धेर सारी बातों की हम बात है, आपको डिसाइड कर लेना है कि आपको अपना जीवन चेंज करना है. यह जोटी सी बात नहीं है, यह ओवियzil सी बात है, कि आपको डिसाइड तो करना ही पड़ीका, लेकिन यह चलेंजिंग पॉइंट भी है, जब है बढ़न आप यह डिसाइड करेंगे? कि मुझे ज चेंज करना है अपने आपको दूसरा सेकिंड स्टेप कमफर्ट जोन से बाहर आजाईए जब आपने ये कदम उठा लिया पहला डिसीजन ले लिया कि जीवन को मुझे बदलना है तो जाहिर सी बात है चेलेंजस प्रॉब्लम्स तो आनी ही आनी है तो कमफर्ट जोन से बाहर निकल आईए आप अगर बिमार रहते हैं आपने डिसाइड किया कि मैं अब अपने आपको हेल्दी बना करी रहूंगा उसके लिए मुझे जो जो चीजें जरूरी है मैं वो फॉलो करूँगा तो जाहिर बात है कमफर्ट जोन से तो बाहर आना ही पड़ेगा अगर हेल्दी आएंगे तो कमफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए कमर कस लीजिए पहले तीसरी चीज क्यों और क्या आप चेंज करना चाहते हैं पहले ये क्लियर कर लीजिए कौन से ऐसे चीज है जो आप पसंद नहीं करते और क्यों पसंद नहीं करते जो आप बदलना चाहते हैं जैस जो मेरा weight बहुत बढ़ रहा है, मैं इसको change करना चाहता हूँ, मैं अपना weight lose करना चाहता हूँ, या मैं इस job में हूँ, इस job में मुझे अच्छा नहीं लगता, आप इस job को change करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ atmosphere आपको वो नहीं मिल रहा जो आप चाहते हैं, तो जाहिर बात है जब आप सोचेंगे कि आपको job change करना है, तो 100 challenges आपके सामने खड़े हो जाएंगे, लेकिन अगर change करना है, तो comfort zone से बाहर आना ही हाना होगा, थोड़े दिन की जो problem है, वो problem आपको face करनी ही करनी पड़ेगी, तो तीसरा और खास step होता है, कि आप decide कर लें कि आप क्यों इस change को चाहते हैं अपनी जीवन में, और क्या change को चाहते हैं, क्या परिवर्तन आप चाहते हैं, ये भी एकदम clear होना चाहिए आपके दिमाग में, कि आप चाहते क्या हो, ये job तो छोड़ रहे हो, छोड़ भी दिया आपने, लेकिन आगे आपनी क्या सोचा है, आगे आप ये क्या है, ये भी step बहुत important है, जो आप decide कर लें कि मैं इस job को छोड़के ये दूसरा job पाना चाहता हूं या ये business में शुरू करूंगा, तो वो बिल्कुल mental clarity आपके साथ में होनी चाहिए, तो ये है एक अगला और बहुत खास step कि जो आपको चुन लेना है, जब आप options है, उस option में से एक option को आपको चूज कर लेना है, option चूज करने के बाद जो आपका last step है, वो है, follow करना, लोग बोल देते हैं, इससे कुछ नहीं होता, पर ऐसा नहीं है, एक वीडियो से अगर किसी एक विक्ती का जीवन भी change होने लगता है, या उसकी problem भी solve हो जाती है, तो वीडियो बनाना सार्थक हो जाता है, तो मेरे सारे वीडियो ऐसे ही होते हैं, जो आपके जीवन से जुड़े हुए हैं, सभी लोग आप खुद को analyze करके देखिए, आप लोग problems में घिरे हुए हैं, solution कहीं न कहीं और ही ढून रहे हैं, जो कभी भी नहीं मिल सकता, जो solution सामन हैं, उनको follow कर लीजिए, follow करना ही step सबसे important है, क्योंकि आप follow नहीं कर पाते हैं, सोचते हैं, हम ऐसा करेंगे, हमें ऐसा करना चाहिए, हम ये कर लेंगे, मगर करते नहीं हैं, अगर आपने वो step follow कर लिया, अगर आपने कर लिया, वो काम, तो definitely आपकी life change हो जाएगी, आपकी problem solve हो जाएगी, कोई भी remedy ले ले, कोई भी उपाय ले ले, जो भी करना चाहिए, उसको फिर जी जान से भिर जाएए उसमें, और ifs and buts मत लगाएए, होगा नहीं होगा, देखिए, नहीं भी होगा ना, तो आपका कुछ बिगड़ा तो है नहीं, अगर आपने कोई एक उप efforts आप लगा रहे हैं, उस efforts में दो ही चीज हो सकते हैं, या तो आपको सफलता मिलेगी, या फिर नहीं मिलेगी, तो नहीं तो आज ही मिल रही है, तो एक कोशिश करने में तो कोई हर्च नहीं है, तो साथियों अगर जीवन को बदलना है, तो इन steps को follow करिए, और एक अच्छ मैंने बताई है, अगर आप उसको follow कर लेंगे, तब भी आपको वही same result आएगा, तो क्यों मेरी उंगली या किसी और की उंगली पकड़के आगे बढ़ना, खुद आगे बढ़िए, अपने पैरूपे खड़े होकर, वो जजबा लाइए, इन steps को follow करिए, और अपने जीवन को change आप खुद कर सकते हैं, मैं शालनी अगले वीडियो में आपसे फिर से मिलूँगी, तब तक के लिए, नमस्ते